बिस्मिल्लाहिर रह्मान रहीम, अस्सलाम अलेकुम दोस्तों, आप सब लोग कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठिक्ठा काल हम्दलेला, आज मैं बनाने जारी हूँ, बहुत इजी और क्विक रेसिपी, पॉकेट टोस्ट बनाने जारी हूँ, ये देखे मैंने ब्रेड लिया है, खा के उनको मज़ा आता है, कि वो जो बड़े बच्चे है, वो बना भी सके, बहुत इजी ली, मैं इस तरह की कुछ रेसिपी लेके आऊंगी, खास करकी किट्स के लिए, जो इस लोगडाउन की वज़ा से वो लोग घर पे हैं, और बहुत सारे बच्चे जो है ना, खाने बनाने में, कुकिंग में थोड़ा बहुत इंटरेस्ट दे रहे हैं, और अपनी मम्मा को हेल्प कर रहे हैं, तो मैं इस तरह की बच्चों के लिए, थोड़ी बड़े बच्चे जो थोड़ा बहुत ओमलेट बना लेते हैं, या तो माइक्रोव चलाना आता है, या तो मेगी बना लेते हैं, नूडल्स बना लेते हैं, इस तरह की बच्चों के यह सब रेसिपी हैं, बहुत ही कुईक एज़ी है, अब देखते रहे हैं, मैं कैसे बनाती हूँ, पोकेट टोस्ट, जी दिखिए, तो सबसे पहले मैंने के लिए एक बाल लिया, उस पे मैंने यह यह चैनल है, आप लोग के पास है तो डालिया, यह तो सिर्फ कैप्सिकाम है, तो डालिया, इस तरह से, यह मैंने डाल दिया, तक ही थोड़ा है healthy रहे हैं, बच्चों के लिए, इसलिए मैंने कैप्सिकाम भरके डाला है, यह green, yellow and red, ठीक है, थोड़ी सी मैंने यह दिखिए और इसमें अंडा भेटोंगे जी दोस्तों ये दिखें मेरे तीन अंडा लिया है इसमें इसमें कुछ नहीं डालूंगे मैं सिफ जरा सी चाट मसाला डालूंगे और ब्लैक पैपर डालूंगे चाट मसाला में नमक रहता है, इसलिए मैं नमक नहीं डालूँगी, आप लोगों को नमक चाहिए होता है, तो आप लोग इसमें नमक डाल सकते हैं, एक्स्ट्रा, ठीक है, ठीक है, मैंने चाट मसाला और ये ब्लैक पेपर डाल दिया था, ठीक है, और इसको मैं अभी साइट क बीच काटूंगी, तो मेरे पास, मैं अभी cutter यूज नहीं कर रहे हूं, मैं आप लोग को दिखा रही हूं, देखिए मेरे पास इस तरह किस size है, कोई भी अपनी हिसाब से size का यूज ये किजी आप कोई भी घर पर कुछ भी हो गलास हो, कुछ भी हो इस तरह पी ये देखिए बहुत ही ईजिल ये निकल आएगी इस तरह एक ये हो गया ये मी निकाल रहे ही हूँ और एक ये इस size से मैं इसको काट लूँगे दोस्तों ये देखिए मैंने अलग-अलग 3 size की ये काट लिया था ठीक है तीन अलग-अलग size की मेरे पास ये ठकन और ये थी ये last वाला मैंने glass से काट राऊ ये देखिए काट लिया ठीक है अब मुझे क्या करना है पैन पे butter ढलके उसको गरम करना है जी देखिए मैंने पैन आम कर लिया था यास पैन में चाढ़ा दिया ये देखिए मैं बटर से बनाऊंगी क्योंकि बच्चों का है तो बटर ज़रूरी है और सबसे पहले ये जो मैंने कट करके रखा था न कि इसको मैं पहले जरा से शेख लूगी इन जो कटिंग वा हो जाएं ओके ये देखिए मैं अभी क्या करूंगी ये जो मैंने बटर गरम कर लिया था इसमें मैं ये शीप वाली जितने आपकी कैपसिटी है आपकी पैन की ठीक है इसको ऐसे सेट कर दिजिए ओके इस तरह से उसके बाद हम ये जो हमने एग मिक्स रेडी किया था न सारे वेजिटेविल के साथ इसको डालेंगे शुरू में बहुत ही थोड़ा डालेंगे ज्यादा नहीं कि वह बहार निकल के आ सकता है जी इस तरह ये देखिए अब हम इसमें इसके उपर ये देखिए चीज भी एड़ करेंगे मैंने मौजरेला चीज लिया है आप चैदर चीज या तो कोई भी ऐसी चीज जो बच्चों को बहुत पसंद आए ये चीज आप कर सकते हैं उसके बाद हम दो मिनिट तर इसको ढ़के रखिए ठीके दो मिन ठो गया है मेरे और मैं अब इसका धककर निकाल के इसका हम इसे चेंज करने की कोशिश कर दी हूए देखिए वाव ये देखिए बस बन गई हमारी पॉकेट टोस्ट जी देखिए इस इस दा फाइनल लोक मैंने बना लिया था सारा और ये जो कट करके निकला था कट वाली ब्रेट इसको भी मैंने बटर से टोस्ट कर लिया था कितनी टैम्टिंग लग रही है ना बहुत ही मज़ेकी होती है खाने में और बच्चों को खास करके बहुत ठीक है और सबसे बड़ी बात बड़े बच्चे अब आराम से बना सकते इसको कोई मुश्किल चीज नहीं है मैंने बहुत इजी लिए आप लोग को दिखा के दिया है ठीक है बस आप करना क्या है इसको बनाएए और प्लीज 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 मुझे कोमेंट जरूर तब तक के लिए अलाफिस दोस्तो टेक केर एवरिबरीबडी बाई